सलाम अलमसीह दोस्तों, बहनों और भाइयों। आज की ये छोटी सी वीडियो मैं बना रहा हूँ बिकॉज़ जो तीन पाकिस्तान के channels Islamic awakening, light of truth वाले और मस, muslimmasihimukalma वाले, क्या बात है, आप देखो तीन चैनल्स <laughs> तीन चैनल्स ने मिलके एक वीडियो बनाई है रेफ्यूटेशन के ऊपर कि मैंने कैसे बना दिया कि अल्लाह गुमराह करता है। अच्छा, वो तकरीबन मेरा ख्याल है तकरीबन कोई तीन घंटे के करीब की वीडियो है, दो घंटे बावन मिनट प्रिसाइसली, दो घंटे बावन मिनट, तीन घंटे क्या कहते हैं ना, अम, तीन को घंटे की वीडियो है तकरीबन। उसमें से कि मैंने पहले अभी कोई तीस मिनट सुना है, तीस पैंतीस मिनट सुना है, और अभी तक तो उन्होंने ये साबित नहीं किया कि अल्लाह गुमराह नहीं करता है। मैं जब पूरी वीडियो सुन लूंगा उसके बाद मैं वो गुमराही के ऊपर बात करूंगा कंप्लीटली, लेकिन अभी शुरू के कोई तीस पैंतीस मिनटों में इन्होंने चंद एक बातें की हैं जिनको मैं ये पार्ट वन में बताना चाह रहा हूं। पहले इसके कि मैं इन सब के पोल खोलूं, और जैसा कि मैं कहता रहा हूं कि इन्हां नूं अंब दा नहीं पता, आ जांदे ने टैं टैं करन। सबसे पहले इन्होंने तकरीबन उमर साहब ने पांच मिनट और बीस सेकंड के लगभग किसी जगह पे बोला कि ये आदम जो है, बाय द वे आदम क्यों कहते हैं मुझे भाई, एडम को ना, मसला क्या है, खुद उर्दू में ट्रांसलेट कर लेते हो मेरे नाम को, लेकिन जब मैं सलामुल मसीह कह रहा हूं उस वक्त तुम्हें मौत पड़ रही है कि मैंने अरबी क्यों यूज कर ली, अरबी लैंग्वेज वो सिर्फ मुसलमानों के लिए रह गई है। किस किसने कहा है, किन्ने किया है भाई, मैनू दस ते सही ना। तेरे मोहम्मद के आने से पहले वहां पे जो जूस और क्रिश्चियन और बाकी के सारे मुशरकीन सो कॉल्ड रह रहे थे, वो वहां पे अंग्रेजी बोलते थे या उर्दू बोलते थे?
कि अरबी तेरे मोहम्मद ने तेरे लिए रख ली है कि मैं अरबी में सलाम अल मसीह भी नहीं कह सकता। हैं? ये तूने कौन सी बोंगी मारी है भाई? अरबी खरीद ली तुम लोगों ने? इससे पहले इन लोगों ने बोला कि क्या यसु ने कभी सलाम करना नहीं सिखाया तुम लोगों को? भाई हम अगर बोलते हैं सलाम अल मसीह तो ये हम बोलते हैं क्योंकि हमारी बाइबल बताती है। क्या बताती है? आए देखें। ये जी एफिशियंस का chapter number two verse number चौदह है। और ये बोलती है, क्योंकि मसीह की वजह से हम अमन में हैं। मसीह ने हम दोनों को एक कर दिया, यहूदी और गैर यहूदी। दोनों को इस तरीके तरह अलहदा कर दिया था जैसे इनके दरमियान एक दीवार हो और वो एक दूसरे के दुश्मन थे, लेकिन मसीह ने इस दुश्मनी को अपना जिस्म देकर दूर कर दिया, दूर किया। जिसकी वजह से हम अमन हैं, हम मसीह के अमन को बुलाते हैं, मसीह की सलामती को बुलाते हैं। इसी बात को हम कोलोसियंस के chapter number three verse number पंद्रह में भी देखते हैं कि मसीह को तुम्हारी सोच पर काबू पाने दो, इसकी सलामती तुम पर हो, तुम सब एक जिस्म में मिले हुए हो, हुए कहलाओगे, हमेशा शुक्र करते रहो। तो जब कोई शख्स कह रहा है peace of Christ be on you या सलामुल मसीह मसीह में सलामती हो, तो ये बिब्लिकल है। मसीह ने खुद क्या कहा? जॉन के chapter number twenty verse number 21 के अंदर यसु ने दोबारा कहा, तुम पर सलामती हो, बाप ने मुझे यहाँ भेजा है, इसी तरह अब मैं तुम सबको भेजता हूँ। मसीह ने हमें सलामती दी, मसीह ने हमें शलोम अलैखम हिब्रू में कहा, हम आगे से बाकी सबको सलामती भेजते हैं उस मसीह की जिसने हमें ये कहा। हम लूका की इंजील चौबीस छत्तीस में भी देखते हैं, में भी अगर हम देखें तो हमें मिलता है कि यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को क्या कहा। जब वो दोनों इनके वाकयात को सुना रहे थे तो तब यीशु शागिर्दों के गिरोह के बीचों बीच खड़े होकर इनसे कहा, तुम्हें सलामती नसीब हो, तुम्हें सलामती हो।
खुदावंद यसु ने हमें सलामती दी। वो सिर्फ़ एक नबी नहीं था। उसने हमें सलामती दी और हम, मैंने आपको दिखा दिया कि बाइबल के मुताबिक हम लोग यस्सु की सलामती सबको देते हैं। तो सलाम मसीह मैं अरबी में कहूँ, अंग्रेज़ी में कहूँ, हीब्रू में कहूँ, किसी भी दुनिया की लैंग्वेज में कहूँ, मेरा जो रब है वो तमाम जुबानें जानता है। ये मुसलमानों को बीमारी है कि उन्हें नमाज़ भी अरबी में ही पढ़नी है, उनको कुरान भी अरबी में ही पढ़ना है। तो ये जो अपनी साइंस है ना, पुट्ठी सीधी, ये अपने पास रखा करो, मेरे पास जरा सीधे तरीके से आया करो। तुम्हें, तुम जो हो उमर फारूक साहब, तुम बहुत बड़े स्कॉलर हो बकौर तुम्हारे, लेकिन हो तुम बाटी। तुम जो हो ना ਮੁੱਛਾਂ ਵੱਟੋ, ਕੁਨਾਲੀ ਚੱਟੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ नहीं कर सकते। और मैंने तीनों चैनल्स को मेरी खुली पेशकश है कि भाईजान ਜਦੋਂ ਦਿਲ करे आइयो, लाइव आओ, वहाँ बैठ के जो टै टै पै पै कर रहे हो। लाइट ऑफ़ ट्रुथ वालों के लिए दो वीडियोस में मैंने चैलेंज फेंका था कि आओ, वो वीडियोस अभी भी मेरे चैनल पे हैं। वहाँ बैठ के टै टै पै पै कर रहे हो मेरे पीछे, यहाँ पे फ्रंट पे आके बकवास करो ना, तुम्हें बताऊँ तुम लोग किस खेत की मूली हो। अच्छा, अब जो लोग इस बात पे कहे कि मैंने इनके साथ सख्त लफ्ज क्यों इस्तेमाल कर दिए हैं, वो जरा जाके इनकी वीडियो को सुने कि वो 38 मिनट के ऊपर क्या बकवास कर रहे हैं, क्योंकि उनका जो नबी है उसने क्या कहा है इन लोगों को कि वो दूसरे मजहब के लोगों को क्या कहें, और वो तमाम क्रिश्चियंस के बारे में क्या कह रहे हैं अपनी इस वीडियो में, वो आप 38 मिनट के अंदर जाके देख सकते हैं इनकी वीडियो के अंदर। ये बहुत बेहतरीन तरीके से फिटकार फेंक रहे हैं तमाम क्रिश्चियंस के ऊपर, तमाम क्रिश्चियंस के ऊपर, खाली मेरे ऊपर नहीं, सबके ऊपर। और कह रहे हैं कि जी एडम की शक्ल जो है वो इसलिए नहीं दिखाता क्योंकि उसकी शक्ल पे शायद फटकार पड़ी हुई है। ओ भाई, तुम्हारी शक्ल किसी झाड़ू से ज्यादा अच्छी तो है नहीं। अच्छा बड़ा झाड़ू लगाया हुआ है, वो जो मुठ भी लगाई हुई है सर के ऊपर पकड़ने के लिए, ताकि झाड़ू पकड़ के सफाई कर लें। ये 11 मिनट में इन लोगों ने बातें की हैं कि जी मैं शक्ल नहीं दिखाता हूं, मेरे में हिम्मत नहीं है शक्ल दिखाने की। अबे डंगरो, तुम्हारे नबी ने अपोस्टेट्स को किल करने की बातें की हुई है। मन बदल दीन तो जो अपना दीन छोड़ दे उसको कत्ल कर दो। पाकिस्तान में तुम लोगों ने दो सौ पचानवे लगाई हुई है कि जो मोहम्मद के बारे में भी कुछ गलत मलत कह दे उसको भी कत्ल कर दो, फाहे ला दो, ठीक है। और कानून के पास तो लोग बाद में जाते हैं ना, उससे पहले जो तुम जैसे लोग हैं वही कत्ल कर देते हैं। तो भाई बात यह है, मेरी शक्ल देख के तुमने मेरे साथ अपनी धी नहीं ब्यानी, तुमने मेरे साथ डिबेट करनी है कि कुरान क्या कह रहा है। तुमने ये नहीं पूछना भाई तेरी शक्ल किस तरह दी है, वो विखा दे, मैं ब्याह करना है तेरे नाल, क्योंकि भाई तुम लोगों ने तो ये भी कह दिया हो सकता है ये लड़की हो, वॉइस चेंजर लगा के बैठा हो। तो भाई तुम लोग लड़की जो कि बकौल तुम्हारे मोहम्मद के आधा दिमाग रखती है, तुम उसके पास आके डिबेट करने से भी डर रहे हो। और दूर फिटे मुंह ਤੁਹਾਡੇ सारे आते। तीन तीन चैनल चला रहे हो तुम लोग, तीन तीन चैनल, तीन चैनल्स, और तुम के किसी में सत्तू नहीं है कि वो मेरे पास आके डिबेट कर सके मेरे चैनल पे। इतना सही है सत्तू तुम लोगों में कि पीछे पीठ पीछे बैठ के टैटे पै पै करो, और किसी ने मेरे को टैग नहीं किया। मुझे लोगों ने बताया जी तुम्हारे खिलाफ वीडियोस बनाई गई हैं, और किसी में सत्तू नहीं है कि कोई मेरे चैनल के ऊपर लाइव बैठा होता हूं, बोलता हूं, स्ट्रीम यार्ड का लिंक दे के बैठा होता हूं, मजाल है कि इन सारे बांदरों में से कोई एक भी आया हो। भाई आओ ना यहाँ पे, करो बात, किसने मना किया है? वहां बैठ के जो टैटे पेपे कर रहे हो, यहां पे आओ। अच्छा, अब हम अपने ये सलाम के ऊपर तो देख लिया, अब आपने ये भी देख लिया कि यसु मसीह ने खुद सलाम अलैकुम किया है, अगर आप उसे उर्दू अरबी में ट्रांसलेट करते हैं तो यसु मसीह ने सलाम अलैकुम किया है। लो जनाब 22 मिनट और 30 सेकंड के ऊपर ये जनाब उमर फारूक साहब ने बड़ी अच्छी बात कर दी है कि बाइबल का जो खुदा है ना, वो कुरान का खुदा नहीं है। बहुत बेहतरीन बात हो गई। इसका मतलब ये है कि मोहम्मद ने यसु मसीह के कलमात चोरी किए जब उसने अस्सलाम वालेकुम कहा, क्योंकि यसु मसीह पहले आ गए हुए हैं, उन्होंने सलाम किया, उन्होंने कहा आप पे सलामती हो। उससे पहले हीब्रूज भी बोल रहे थे शलोम, हीब्रू के अंदर। लेकिन चलो उसको छोड़ दो ना यार। अपनी ही वीडियो में उन्होंने बोला था, मैं पुराने अहदनामे पे बात ही नहीं करूँगा। बेहतरीन हो गया। नए अहदनामे पे बात करूँगा। बेहतरीन हो गया। तो भाई मोहम्मद ने यसु मसीह के कलमात चोरी किए, जब पीस बी अपॉन यू कहा, उसका अरबी में ट्रांसलेशन कर दिया। तो इसका मतलब है कि अरबी के क्रिश्चियन लोग, अरबी के जो जूज लोग हैं, वो peace of Christ be upon you कहते होंगे। जो जूज लोग हैं, वो वो सलाम अलैकुम कहते होंगे अरबी में। तो मोहम्मद ने वो वहाँ से चोरी किया, आपने कुरान में डाल दिया। तो मोहम्मद तो चोर हुआ। Thank you जनाब उमर फारूक, ये जो 22 मिनट 30 सेकंड पे आपने बात की है, मेरे को बहुत पसंद आई है। आपने अपने ही नबी को चोर साबित कर दिया है। अच्छा ये तो जवाब दे दिया मैंने उमर फारूक साहब को, क्योंकि ये कुरान से भी बिफर गए। क्योंकि कुरान की सूरह अनकबूत की आयत नंबर 46 क्या कह रही है? और अहले किताब से बहस ना करो, मगर उमदे तरीके से, सिवाय इन लोगों के जो इनमें से जालिम हो, और इनसे कहो कि हम ईमान लाए हैं, इस चीज़ पर भी जो हमारी तरफ़ भेजी गई है, और इस चीज़ पर भी जो तुम्हारी तरफ़ भेजी गई थी। हमारा खुदा और तुम्हारा खुदा एक ही है। अब कुरान के मुताबिक मुसलमानों का खुदा और अहले किताब का खुदा एक ही है। उमर फारूक साहब के मुताबिक 22 मिनट और 30 सेकंड पे इन्होंने बोला है कि अहले किताब का जो बाइबल का खुदा है, जो इन लोगों का खुदा है और जो इनका खुदा है वो एक नहीं है। ये जूज और क्रिश्चियन ही बोल सकते हैं कि हमारा खुदा और मुसलमानों का खुदा एक नहीं है, क्योंकि हमारी किताब में कहीं नहीं लिखा हुआ, तुम्हारी किताब में लिखा हुआ है। वह अपनी किताब को तो पढ़ लो, बड़े हाफिज बने फिरते हो। तो मेरे भाई उमर, पहले कोई दो रुपए की अकल सीख लो, चार आने का शऊर ले लो, कुछ अंबों का पता कर लो और फिर मेरे पास आना ताकि हम बात कर सकें। पीठ पीछे बैठ के टै पै पै ना करो। मैं पहले ही कह चुका हूँ, मेरे पास आते हुए ना बड़े से बड़े मुसलमान का मूत्र निकल जाता है पतलून के अंदर, और तुम तो वैसे ही पतलून नहीं पहनते हो, तुम तो शलवार पहनते होगे।
तो ऐसा ना हो सारी शलवारें ना गीली कर बैठना, पैम्पर पहन के आना। और यहाँ पे आके बात करो ताकि पता लगे तुम में कोई दमखम भी है। वो छोटी बच्चियों की तरह वहाँ कोने में बैठ के ना बातें नहीं बनाओ, इधर आओ। वहाँ बैठ के चीखे मारना बहुत आसान काम है, यहाँ आके बात करो। चैलेंज मैंने किया था, पहले किया था, तुम लोगों की वीडियोस बना के, वीडियोस दिखा के, रेफ्यूटेशन दे के चैलेंज किया था। तुम्हारे चैनल्स के ऊपर जाके लोगों ने कमेंट्स डाले थे मेरे फॉलोअर्स ने कि एडम ने ये वीडियोस बनाई है, जाओ उससे बात करो। तुम सब भाग गए हो। और ये जो islamicawakening वाले हैं, हाँ, इनका अली आया रोता हुआ चला गया, एक सवाल का जवाब नहीं दे सका, टै टै पै पै और कहानियां करता रहा। उसके बाद दूसरा आया अवैस झूठा शाह बेसिकली, और ए के डी मुस्लिम व्हाटएवर, वो डेढ़ घंटा एवें ही बाएं शाएं पाएं मार के एंड में वर्शिप का मतलब होता है ऑनर कह के भाग रहा है। मोहम्मद को फिर वर्शिप करो ना तुम सारे। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि वहाँ बैठ के जो टें कर रहे हो, मुझे फिटकारे फेंक रहे हो, मेरे बारे में बोल रहे हो कि मैं बोल नहीं सकूँगा, मेरे बारे में बोल रहे हो कि शक्ल दिखाऊं, मेरी शक्ल का अचार डालना है या ब्याह कराना है? तीन तीन चैनल्स और जुर्रत किसी में नहीं है, तीन तीन चैनल्स और जुर्रत किसी में नहीं है कि आके बात कर सके। ये औकात है तुम लोगों की। ऐसे वास्ते कहना अंब दा पता नहीं हैगा, गल्ला करन आ जाते हो। अगली वीडियो में फिर आऊँगा, जनाजा भी उठवाएँगे, जलाएँगे भी, सब कुछ करेंगे इस वीडियो के साथ, टेंशन ही ना लो। ऑलराइट बहन और भाइयों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक बार फिर। टेक केयर। यशुआ अकबर अजीम।